शोईब मलिक से तलाक के बाद सानिया मिर्जा अकेले ही अपने जीवन में आगे बढ़ रही है सानिया मिर्जा अक्सर सोशल मेडिया पर आक्टिव रहते हुए अपने बारे में जानकारी प्रदान करती रहती है फैंस भी उनके बारे में जानने के लिए काफी उत्साहित रहते हैं सानिया ने बड़ा जटका लगने के बाद खुद को संभालने का काम किया है वह अपने बेटे के साथ अब अखेली रहती हैं और खुद को व्यस्त रखने का प्रयास भी करती है एक दिन पहले ही उन्होंने एक फोटो स्टोरी पर लगाया था जिसमें देखा जा सकता था कि स्तानिया को ड्रिप लगी हुई है वह किसी अस्पताल में है शायद वह किसी विग्यापन शूट का हिस्टा था हाला कि उसके एक दिन बाद ही उनकी तरफ से अब कुछ नया सामने आया है उनकी खुशनुमा मिजाज वाली कुछ फोटोस पोस्ट हुई है वह अपने बेटे के साथ भी है और कुछ अन्य बच्चों के साथ भी फोटो पोस्ट कर रही है फैन जिसे देखकर एक बार फिर से शूट मलिक को बुरा भला कहने लगे एक यूजर ने लिखा कि आप काफी मजबूत महला हो दुनिया की सारी खुशी आपको मिले एक अन्य यूजर ने लिखा कि आपके साथ शूट मलिक ने काफी गलत किया काफी यूजर्स ने सानिया मिर्जा के फोटोस की तारीफ करते हुए उनका समर्थन किया सवाल यह भी है कि क्या सानिया मिर्जा को अभी शोईब मलिक की याद आती है तो इन फोटोस को देखकर कहा जा सकता है कि अब वह आगे बढ़ गई है और शोईब से लेना देना नहीं है ना ही शोईब मलिक की याद सानिया मिर्जा को आती है उन्होंने अपनी खुशी सोचल मीडिया पर व्यक्त की उन्होंने दर्शाया है कि वह अपने जीवन में पूरी तरह से विहस्त है बता दें कि पूर्व भारतिये टेनिस खिलाडी सानिया मिर्जा पिछले कुछ समय से लगातार सुर्खियों में बनी हुई है शोईब मलिक से तलाग के बाद से ही सानिया मिर्जा सोचल मीडिया प्लाटफॉर्म पर काफी आक्टिव हो गई है वह फैंस के साथ अकसर अपने विचार शेयर करती रहती है बता दें कि भारतिये टेनिस स्टार खिलाडी सानिया मिर्जा ने पाकिस्तानी कुरिकेटर शोईब मलिक से शादी की थी इन दोनों का एक बेटा भी है सानिया और शोईब के बीच दूरियों की खबर आती रहती थी शोईब मलिक ने जब पाकिस्तानी आक्ट्रेस सना जावेद के साथ अपने रिष्टे पर मोहर लगा दी इसके बाद सानिया मिर्जा के परिवार की ओर से दोनों के तलाग को लेकर एक संयुक्त बयान भी आया सानिया और शोईब ने अपरेल 2010 में शादी की थी शोईब की नई शादी के बाद सानिया का नाम एक भारतिय क्रिकेटर के साथ जोड़ा जा रहा है टीम इंडिया के क्रिकेटर मुहम्मद शमी की बात करें तो वे भी अपनी पत्नी से अलग हो चुकी है सानिया मिर्जा और मुहम्मद शामी की शादी कूले कर अचानक से सोशल मीडिया पर अलग-अलग खबरे वाइरल होने लगी है जिन में दावा किया गया कि सानिया मिर्जा और शमी जल्द ही आपस में शादी कर सकते हैं इन अफ़वाहों पर सानिया के पता इमरान मिर्जा ने चुपपी तोड़ी है इमरान मिर्जा ने एंडि टीवी पर कहा इन खबरों में कोई सच नहीं है दरसल कुछ दिन पहले सानिया मिर्जा और महम्मद शमी ने शादी को लेकर अपने अपने विचार रखे थे इसके बाल से सोचल मेडिया पर फैंस ने दुनों को एक दूसरे के लिए पोफेक्ट मैच बताना शुरू कर दिया और यहीं से इस तरह की खबरे वाइरल होने लगी कि दोनों निकाह करने वाले हैं